Hello students, next देखेंगे एग्जाम्पल नंबर 11 क्या कह रहा है। अब देखो यहाँ पर भी सारे कंसेप्ट यूज होंगे, मैं सारे बताऊंगा एक एक करके। साइन 15 माइनस साइन 15 डिग्री आपको फाइंड करना है। सर 15 की अपन को वैल्यू पता नहीं होती है, तो मैं इसकी जगह 45 डिग्री माइनस 30 लिख सकता हूँ क्या? हाँ सर, 45 में 30 जाएगा, 15 बचेगा। इस पूरी वैल्यू की जगह ये हो सकता है। और इसका आपको फॉर्मूला पता होगा, साइन एक्स माइनस वाई का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास? Sir sine x minus y का फॉर्मूला होता है साइन ए यानी कि साइन एक्स कॉस वाई, और यहां पर माइनस है तो यहां पर माइनस, और फिर ये कॉस एक्स और साइन वाई, या फिर साइन वाई आगे लिख लो, कॉस एक्स पीछे लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो यहां पर ये as a x as a y work करेगा। तो इसकी जगह मैं क्या कर सकता हूं, sine 45 degree multiply cos 30 degree minus cos 45 degree और साइन 30 डिग्री लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकते हो। साइन 45 की वैल्यू कितनी होती है, वन बाय रूट टू होती है। कॉस 30 की वैल्यू के लिए आपको साइन 60 की वैल्यू पता होनी चाहिए, जो कि होती है रूट थ्री बाय टू। समझ में आ रही है? हाँ सर। इसकी वैल्यू देखो, कॉस 45 की वैल्यू कितनी होती है, one by root two multiply sine 30 की वैल्यू कितनी होती है, हाफ। अब आप क्या करोगे, ऊपर रूट थ्री हो गया, नीचे टू रूट टू हो गया, और यहाँ पे one by two root two हो गया। एलसीएम लेंगे तो रूट थ्री माइनस वन और नीचे two root two as it is. Rationalise कर सकते हो, root two upon root two करके कितना हो जाएगा, root three minus one bracket के बाहर रूट टू और अपॉन में कितना हो गया, two root two root two multiply करेंगे टू, टू टू से कितना हो जाएगा फोर। ये आंसर भी सही है, और आप चाहो तो root three minus one two root two as it is छोड़ दो, ये आंसर भी सही है, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है यहां तक? Example 11 completed.